cbi को यह कहती अदालत कि नहीं, मैं इनको लुकआउट नोटिस, इनके फंडामेंटल राइट का उल्लंघन हो रहा है, आप या तो इनको इंटरोगेट कीजिए इतने दिन के अंदर में। वो नेचुरल लॉ के फिलॉसफी को अगर अदालत स्वीकार करती, अदालत उनको पूछती कि साढ़े तीन साल हो गए हैं साहब, ये लुकआउट नोटिस हटाना नहीं है, आप कह रहे हैं कि बहुत संगीन मामले में ये, आ, इन्वेस्टिगेशन की हकदार हैं, तो आपको मैं वक्त देता हूं, आप इनको इन्वेस्टिगेशन कीजिए। अदालत ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा, अदालत ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। अब ये बात आप कह सकते हैं कि नहीं, ये अदालत चाहे तो कहे, न चाहे तो न कहे। अब अदालत कैसे चाहती है और कैसे अदालत नहीं चाहती है, तो चाहने पर निर्भर हो गया, कानूनी पेच पर नहीं हुआ। दलील यह दी गई कि जो एक्यूज्ड है उसके फंडामेंटल राइट का भी उल्लंघन हो रहा है। और उस, क्या है उसका फंडामेंटल राइट? फंडामेंटल राइट है कि उनको न्याय पाने का अधिकार है। अगर आरोप लगा है कुछ तो उसकी जांच होनी चाहिए और जांच होकर के दूध का दूध पानी होना हो जाना चाहिए। अब जांच के बहाने बहुत लंबे समय तक हम उसको और कोई प्रताड़ना नहीं दे सकते हैं, ये आधार बनाया अदालत। बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन जस्टिस का यह भी आधार होना चाहिए था कि भाई एक एक्टर की मौत हुई है, उसके पहले एक बॉलीवुड से ही जुड़ी एक मैनेजर की, एक प्रोफेशनल की, की मौत हुई है और एक लेडी, एक लड़की की मौत हुई है, लड़की के साथ बलात्कार के आरोप लगे हैं, बलात्कार के बाद उनकी हत्या के आरोप लगे हैं, बहुत संगीन मामला है। और दूसरी तरफ एक सुपरस्टार के मौत, एक फिल्म स्टार के मौत की बात हुई है। ये मामला छोटा नहीं है, लाखों करोड़ों लोग इनके तरफ देख रहे हैं। कोर्ट के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, कोर्ट के लिए सभी एक्यूज्ड और सभी पक्ष जो है वो बराबर है कानून के तराजू पर। मैं मानता हूं सुशांत सिंह भी बराबर हैं, दिशा सालियान भी बराबर हैं, कोई स्पेशल उनको कोई ये नहीं मिलता है, कोई आधार नहीं मिलता है, ये भी आप कह सकते हैं। लेकिन अगर कानून की तराजू पर एक फिल्म स्टार और एक कॉमन मैन बराबर है, उसके भी नजरिए से अगर हम ये देखें तो अदालत को यह बात जरूर संज्ञान में लेना चाहिए कि क्या कहीं इस पूरे मामले में किसी प्राकृतिक न्याय की अवहेलना तो नहीं हो रही है।
जो नेचुरल जस्टिस है उसका तो गला नहीं घोंटा जा रहा है। यह देखने की ज़िम्मेदारी किसकी है? यह देखने की ज़िम्मेदारी मिलॉर्ड की है। जिस मिलॉर्ड ने इस आधार पर कि cbi ने रिया या rhea chakraborty को, एक्यूज्ड को पूछताछ के लिए नहीं बुलाया और ये उसके फंडामेंटल राइट का उल्लंघन हो रहा है, इसको आधार बना करके उनके लुकआउट नोटिस को खारिज कर दिया, उसी माननीय अदालत को यह भी आधार बनाया जाना चाहिए था कि साहब एक बात सही है कि ये इतने साल हो गए, आप कोई इंक्वायरी क्यों नहीं करके ला रहे हैं? क्या cbi पर cbi पर कार्रवाई करने की बात नहीं हो सकती थी कि जाँच एजेंसी अगर अपने कर्तव्य का निर्वहन नहीं कर रही है, क्या उनके खिलाफ कोई पेनल्टी नहीं हो सकता था? क्या उनके खिलाफ कोई पनिशमेंट नहीं दी जा सकती थी? क्योंकि आपकी ज़िम्मेदारी है जाँच को दूध का दूध पानी का पानी करने का। आप साबित कर दीजिए, आप कह दीजिए कि भाई साहब जाँच में कुछ नहीं निकला या जाँच में कुछ निकला। यह बताने की ज़िम्मेदारी किसकी है? cbi की है। तो यह पूछने की ज़िम्मेदारी किसकी है? अदालत की है कि नहीं है? या अदालत ना पूछे? अदालत को यह पूछने की ज़िम्मेदारी है कि आपने एक्यूज के फंडामेंटल राइट का उल्लंघन किया है और आप इतने दिनों से आप इनको जाँच के लिए बुलाया नहीं है, अब आप नहीं रुक सकते हैं, मैं इनका लुकआउट नोटिस खारिज करता हूँ। तो क्या अदालत cbi को यह भी कह सकती थी कि आपके खिलाफ कार्रवाई होगी, आप अगर इस केस में सही सही जाँच नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी? क्या अदालत ने ऐसा ऑब्जर्वेशन दिया? दिया? नहीं दिया। क्यों?
भोलानाथ का ब्रश कटर एक बैटरी से चलने वाली मशीन है जिसका चार्जिंग समय तीन दशमलव पाँच घंटे है। इसे हम छह से आठ घंटे बिना रुके चला सकते हैं। एक बार चार्ज करने पर ये सोलह हजार स्क्वायर फीट गेहूँ, चावल, बजरा, जोवर के खेत काट सकता है, जबकि इसी कार्य को पेट्रोल ब्रश कटर एक हजार रुपये पेट्रोल का खर्चा करता है।